Hello frnd, kaise ho aap sab log। फ्रेंड, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड, आज की मेरी यह वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। फ्रेंड, अब जैसे ही मेंबर ऑनलाइन अप्लाई कर रहे हैं, जैसे फॉर्म नाइनटीन टेन सी या फिर ट्रांसफ़र कर रहे हैं या फिर एडवांस निकालने के लिए अप्लाई कर रहे हैं, उसके बाद जैसे ही हम चेक करते हैं अपना क्लेम स्टेटस, तो क्लेम स्टेटस के नीचे हमें देखने को मिल रहा है not applicable, जबकि यहाँ पर आना चाहिए अंडर प्रोसेस, क्योंकि जब भी हम ऑनलाइन अप्लाई कर देते हैं तो उसके बाद अंडर प्रोसेस ही दिखाई देता है जब तक क्लेम सेटल ना हो जाए। तो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में इस एरर की बात करेंगे, ये क्यों आ रहा है और जो हमने अप्लाई करा है वो दोबारा से करना पड़ेगा या नहीं। इसलिए फ्रेंड, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें और वीडियो को एंड तक जरूर देखें। और फ्रेंड, अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और साथ में बेल आइकॉन, जिससे आपको आगे भी इसी तरह की pf की नई नई वीडियो और अपडेट देखने को मिलती रहे। फ्रेंड, अब बात करते हैं इस एरर की, ये क्यों आ रहा है। फ्रेंड, ये एरर एक टेक्निकल एरर है। जिन मेंबरों ने भी ऑनलाइन अप्लाई कर रखा है, अब जैसे ही वो चेक कर रहे हैं क्लेम स्टेटस, तो उसके नीचे सबको ये एरर दिखाई दे रहा है। तो फ्रेंड, आपको चिंता करने की कोई बात नहीं है, ये एक टेक्निकल एरर है। अगर आपने अप्लाई कर रखा है तो आपको सिर्फ वेट करना है दस से पंद्रह दिन, उसके बाद आपका क्लेम सेटलमेंट हो जाएगा। जिन मेंबरों ने अपना pf का पैसा किसी और कंपनी में ट्रांसफ़र कर रखा है, उन सभी को ये एरर ज़्यादा शो कर रहा है। मेंबर परेशान हो रहे हैं कि हमने ट्रांसफ़र कर दिया है, पैसे कहाँ चले गए, not applicable क्यों आ रहा है। फ्रेंड, इस एरर के बारे में pf ऑफिस से पता करा है तो वहाँ से रिप्लाई आया है कि ये एक टेक्निकल एरर है, अगर आपने ट्रांसफ़र कर रखा है तो वेट कीजिए, आपका ट्रांसफ़र हो जाएगा। तो फ्रेंड, इसमें आपको कुछ भी नहीं करना है, बस वेट करना है, उसके बाद आपका क्लेम सेटलमेंट हो जाएगा। ऐसे एरर pf में अक्सर आते रहते हैं।